दोस्तों, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो समझ लीजिए आप बहुत ही ज्यादा भाग्यशाली हैं, क्योंकि अब आपको हनुमान जी की असीम कृपा प्राप्त होने वाली है और आपके जीवन की सारी परेशानियां, दुख, दर्द शत प्रतिशत खत्म होने वाले हैं, क्योंकि इस कलयुग में हनुमान जी ही सबसे ज्यादा जागृत और साक्षात देव हैं। आप ही बताइए, जितने मंदिर आपको हनुमान जी के दिखते हैं, क्या किसी और देवी देवता के हैं? यही प्रमाण है कि हनुमान जी सबसे ज्यादा जागृत कलयुग के देवता हैं और इनके कृपा के बिना हम अपने जीवन के दुखों से मुक्ति नहीं पा सकते हैं। ये मैं स्वयं के अनुभव की बात बता रहा हूं आपको। और जैसे हम सभी जानते हैं कि हनुमान जी से जुड़ने का एकमात्र रास्ता है hanuman chalisa, जो आप सभी पढ़ते हैं सात बार, ग्यारह बार या कोई कोई तो एक सौ आठ बार पढ़ रहे हैं और निरंतर आराधना कर रहे हैं। लेकिन क्या कोई पूर्ण लाभ मिला? नहीं ना, मिलेगा ही नहीं, क्योंकि आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। जैसे आप hanuman chalisa पढ़ रहे हैं वो बिल्कुल ही गलत तरीके हैं, जिससे कभी भी हनुमान जी खुश नहीं होते हैं। दोस्तों, कलयुग अपने चरम सीमा पे पहुंच चुका है। दो हज़ार पच्चीस से लेके दो हज़ार सत्ताईस और भी ज्यादा भयानक होगा। इसलिए हनुमान जी से जुड़ जाइए, क्योंकि जिसके सर पर हनुमान जी और प्रभु श्री राम का आशीर्वाद रहता है उसे दुनिया की कोई भी ताकत परास्त नहीं कर सकती है। उस साधक की हनुमान जी चारों दिशाओं से रक्षा करते हैं और hanuman chalisa की चौपाई में इसका वर्णन भी है, सब सुख लहे तुम्हारी सरना, तुम रक्षक काहू को डरना। अर्थात हे हनुमान जी, जो भी आपकी शरण में आते हैं उन सभी को आनंद प्राप्त होता है, और जब आप रक्षक हैं तो फिर हमें किसका डर है। मैं सभी अपने भाई बहनों से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि ये वीडियो के एक एक पॉइंट अच्छे से समझना, क्योंकि आप मेरा परिवार हो और अगर आपके जीवन को मैं हनुमान जी के आदेश से बदल सका तो मुझे सबसे ज्यादा खुशी होगी। मैं इस वीडियो में अपना खुद का अनुभव शेयर करने जा रहा हूं। जब मैं hanuman chalisa से जुड़ा था, यकीन मानिए जो बातें इस वीडियो में बताने वाला हूं वो प्रत्यक्ष रूप से आपके जीवन को पूरी तरह से पलट कर रख देगी, और जो बातें आपको बताऊंगा वो अलौकिक ज्ञान है जो आपको कोई नहीं बताएगा, ना ही इसकी सही जानकारी आपको किसी वीडियो में मिलेगी। तो हनुमान जी के सारे भक्त वीडियो पूरा देखना और जो तीन बातें मैं आपको बताऊंगा वो एक एक बातें ध्यान से सुनना, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि इस अद्भुत ज्ञान से आप में से कोई भी साधक वंचित रह जाए। पहले बात करते हैं कि hanuman chalisa पढ़ने से आपको लाभ क्यों नहीं हो रहा है। ऐसा इसलिए क्योंकि आप में से बहुत से साधक hanuman chalisa सिर्फ पढ़ रहे हो, वो भी कई सालों से। आपको करना क्या है, hanuman chalisa पढ़ने के साथ साथ उसकी हर एक चौपाई को समझना है, क्योंकि इसकी एक एक चौपाई इतनी ज्यादा शक्तिशाली है कि इसका वर्णन नहीं किया जा सकता। आपको पहले ही दिन से दिव्य अनुभूति होने लगेगी और आप सीधे हनुमान जी और प्रभु श्री राम जी से जुड़ जाओगे। एक और बात जान लीजिए कि अगर आप पूर्ण रूप से हनुमान जी से जुड़ते हैं तो आपके जितने संकट परेशानियां हैं जो आगे आने वाले हैं, सब संकट धीरे धीरे खत्म होने लगेंगे। और ये शाश्वत सत्य है, इसे कोई नहीं टाल सकता। ऐसे ही हमारे हनुमान जी को संकट मोचन नहीं कहा जाता है। अब जानिए आपको करना क्या है। आपको hanuman chalisa लेनी है अर्थ सहित, जिसमें लाल रंग की स्याही से, ये देखिए आपको दिख रहा है कि नहीं, hanuman chalisa लाल रंग की स्याही से लिखी हो और उसके नीचे उसका अर्थ लिखा हो। ये देखिए, जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहु लोक उजागर, और नीचे इसका अर्थ लिखा है। ठीक है, तो hanuman chalisa की आप किताब ले लीजिएगा जिसमें अर्थ लिखा हो, अर्थ सहित hanuman chalisa हो, लेकिन hanuman chalisa जो लिखी हो वो लाल स्याही से लिखी हो और उसका अर्थ जान के प्रातःकाल भाव विभोर होके आपको hanuman chalisa का पाठ करना है। यकीन मानिए आपके आंखों से आंसू निकलने लगेंगे और रोंगटे खड़े हो जाएंगे और हनुमान जी के आसपास होने की दिव्य अनुभूति भी होगी। और जब hanuman chalisa समाप्त हो जाए तो अंत में श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम आपको बोलना है, वो भी चार बार। ऐसे ही आपको रोज hanuman chalisa नित्य तीन बार पढ़ना है। दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात, आपको hanuman chalisa पढ़ने के बाद रुद्राक्ष की माला से श्री राम जय राम जय जय राम का एक सौ आठ बार नित्य जप करना अत्यंत जरूरी है, क्योंकि hanuman chalisa के बाद प्रभु श्री राम का नाम लेने से हनुमान जी अत्यंत प्रसन्न होते हैं और अपने भक्तों पे शीघ्र अति शीघ्र कृपा करते हैं। आपको हर दिन एक माला जपनी है और मंगलवार और शनिवार को दो दो बार श्री राम जय राम जय जय राम का माला से जाप करना है। इसलिए जितनी बातें आपको बता रहा हूं ध्यान से सुनिएगा, नहीं तो वीडियो को बैक करके फिर से देख लीजिएगा। तीसरी बात जो इन सबसे महत्वपूर्ण है और हर साधक यही गलती करता है जिससे hanuman chalisa का पूर्ण फल नहीं मिल पाता है, ध्यान से सुनिएगा। हम सभी जानते हैं कि हनुमान जी नियमों को मानने वाले देवता हैं, तो उन नियमों का पालन करना भी अत्यंत जरूरी है जिससे हनुमान जी की कृपा अति शीघ्र मिले। तो नियम यह है कि आपको प्रातःकाल उठना है, स्नान करने के बाद आपको पहले धूप बत्ती जलाएं और चमेली के तेल का दिया जलाएं, तुलसी जी चढ़ाएं और प्रसाद जैसे चना गुड़ या किशमिश या चूरमे का लड्डू भोग लगाने के बाद आपको आसन लेना है, कोई भी लाल आसन, और मुख पूरब की तरफ करके hanuman chalisa की एक एक चौपाई को समझ के धीरे धीरे पढ़ना है। अगर सूर्य भगवान के साक्षात दर्शन हो तो अति शुभ है, क्योंकि सूर्य भगवान हनुमान जी के गुरु हैं। तो hanuman chalisa पूरब की ओर मुख करके पढ़ने से विशेष कृपा प्राप्त होती है। और हर साधक ये ध्यान रखें कि hanuman chalisa पढ़ रहे हैं तो ब्रह्मचर्य का कठोरता से पालन करें, और गृहस्थ हैं तो मंगलवार और शनिवार को ब्रह्मचर्य जरूर धारण करें। और अगर संकल्प लिया है तो उतने दिन ब्रह्मचर्य रहना अनिवार्य है। लेकिन इस साधना में आपको संकल्प लेने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इस साधना को करने के बाद आप रोज hanuman chalisa पढ़े बिना रह नहीं पाएंगे। ये मैं स्वयं के अनुभव की बात कर रहा हूं। और ध्यान रखें, hanuman chalisa का हमेशा शुद्ध तन और मन से मंदिर में दीपक प्रज्वलित करके हनुमान जी का ध्यान करते हुए पाठ करें। hanuman chalisa का पाठ करते समय सुनिश्चित करें कि आपको भूल कर भी तामसिक भोजन या मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से आप हनुमान जी के क्रोध का पात्र बन सकते हैं। आपको भूल कर भी किसी निर्बल को सताना नहीं चाहिए और किसी से व्यर्थ में झगड़ा नहीं करना चाहिए। और सबसे महत्वपूर्ण बात, जब आप hanuman chalisa साधना कर रहे हैं तो कैसा भी संकट आए, ध्यान से सुनिएगा, आपको hanuman chalisa पढ़ना बिल्कुल नहीं छोड़ना है। ये शुरुआत के कुछ दिन ही लगेगा। प्रभु आपकी परीक्षा भी ले सकते हैं और साधना से विचलित करेंगे ही, लेकिन आपको दृढ़ रहना है। और एक बार आपने विधि पूर्वक hanuman chalisa निरंतर करने लगे तो जो आनंद और जीवन में बदलाव आएंगे उसका वर्णन नहीं किया जा सकता। आपके जीवन की हर परेशानियां, दुख, दर्द धीरे धीरे समाप्त होने लगेंगे और आपकी सभी अभिलाषा की पूर्ति होगी, क्योंकि हनुमान जी ही एक ऐसे देव हैं जो अष्ट siddhi और nau nidhiyon के दाता हैं और हनुमान जी तो बिन मांगे देने वाले देवता हैं। तो प्रभु श्री राम का नाम लेके विधि पूर्वक hanuman chalisa की साधना करें, प्रभु की असीम कृपा प्राप्त होगी। प्रार्थना करता हूं कि आपकी hanuman chalisa सफल हो, आपको हनुमान जी की विशेष कृपा प्राप्त हो। कोई भी सवाल है तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा। अगली वीडियो में हम ब्रह्मचर्य पे बात करेंगे, जो आपको ब्रह्मचर्य में स्थित होने में मदद करेगा। तो चैनल अभी सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक सबको जय श्री राम।